C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 2 की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
पृष्ठ चौंतीस। पाठ नौ, आनंदमयी कविता। शीर्षक, दुनिया रंग बिरंगी नीला जैसे खुला आकाश है, सागर का नीला पानी है, मोर के सुंदर पंख हैं और पेड़ पर बैठे पंछी हैं। पीला जैसे चमचमाता सूरज है, पका आम और केला है, सब्जियों में नींबू है और सूरजमुखी का फूल है। लाल जैसे फलों में सेब है, खुशबूदार फूल गुलाब है, चेरी और लाल टमाटर है और मेरी नाक पर फुंसी है। हरा जैसे हरी हरी ये घास है, मीठे मीठे मटर हैं, पालक और बंद गोभी है और पेड़ के हरे हरे पत्ते हैं। लेखिका देविका रंगाचारी। इस पृष्ठ पर एक चित्र भी दिखाया गया है, जिसमें एक पेड़ पर बैठा एक पक्षी दिखाया गया है। नीचे एक मोर अपने पंख फैलाए दिखाया गया है। साथ ही इस पृष्ठ पर बाईं ओर बीच में सूरजमुखी का पौधा दिखाया गया है, जिस पर सूरजमुखी के फूल निकले हुए हैं। इसके अलावा इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे टमाटर का पौधा दिखाया गया है, जिस पर टमाटर उगे हुए हैं। पृष्ठ पैंतीस।
सोचिए और लिखिए। एक, अपनी पसंद के रंग पर कविता लिखिए, जैसे दुनिया रंग बिरंगी को लिखा गया है। यहाँ पर आपके लिए रिक्त स्थान दिए गए हैं, जहाँ आपको अपने पसंद के रंग के ऊपर एक कविता लिखनी है। दो, कविता में नीले रंग के कुछ उदाहरण आए हैं, जैसे खुला आकाश। कविता में आए उदाहरणों से अलग आप अपने अनुभव से नीले और पीले रंग के कुछ उदाहरण लिखिए। यहाँ पर दिए गए रिक्त स्थान में आपको नीले और पीले रंग के कुछ उदाहरण लिखने हैं। शब्दों का खेल। बेमेल शब्द को ढूंढ कर लिखिए। एक, चूहा, बिल्ली, कुत्ता, मछली। रिक्त स्थान।
दो, दरवाज़ा, खिड़की, छत, पेड़, रिक्त स्थान। तीन, चादर, घर, तकिया, गद्दी, रिक्त स्थान। चार, साइकिल, कार, रास्ता, रेल, रिक्त स्थान। पाँच, दूध, पानी, लड्डू, छाछ, रिक्त स्थान।
सारंगी, वाचन स्वर बाबला कोचर और ममता मलकानी, तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.